यहीं दोस्तों लोक सभा चुनाओ के बाद एक बार फिर से बिहार में सिक्छा सेवक की भरती सुरू हो चुकी है यानि टोला सेवक की भरती सुरू हो चुकी है दोस्तों इससे पहले भी आपको टोला सेवक भरती के लिए मैं वेडियो बनाया था जो कि यही पेपर के 288 सिक्षा सेवक की भरती होगी जो कि दोस्तों बहुत से जिले में अब लोकसवा चुनाओं के बाद आपको सुरू हो चुका है क्योंकि दोस्तों लोकसवा चुनाओं में आचार संगीतर लगता जिसके कारण भरती रूप गई थी लेकिन दोस्तों बहुत से जिले में वाला हूँ कि कौन से जीले में अभी भरती के लिए आवेदन मांगा जा रहा है आपको notification आ चुका है पुरी details में दोस्तों जनकारी सेर करने वाला हूँ वीडियो को सुरू से लेकर लाश्ट तक वाच करें अगर मेरे चैनल पर आप नए हैं तो चैनल को सस्क्राइब करके दोस्तों के साथ भी सेर कर दे क्योंकि दोस्तों यहाँ पर जो भी जनकारी आपको दी जाती है बिलकुल सही और सटिक तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं और सबी जनकारी को आपके साथ share करते हैं दोस्तों देख सकते हैं यहां पर सिख्चा सेवक यारी टोला सेवक के लिए जो salary है दस सजार मिलने वाला है क्योंकि दोस्तों अपने पंचायव में रह कर यह जो है वह ही अपने पंचायत में आवेदन कर सकते हैं, दूसरे पंचायत के ब्यक्ति उसमें आवेदन नहीं कर सकते हैं, नीचे में आईएगा तो इसके लिए qualification यानि योगता जो है metric आपको होना चाहिए, minimum age यानि दोस्तों आपका minimum उम्र जो है चेक कर सकते हैं, जैसे ही दोस्तों यहाँ पर चेक किजिएगा, तो देखिए, यहाँ पर जितने भी बिहार के जीले हैं, जैसे की अररिया, अरवल, और अंगबाद, बाका, बैगू, सराइ, भागलपूर, भोजपूर, बकसर, दरबांगा, सभी जीले दोस्तों आजाएगा आप जो भी जीले से आते हैं, सिंपल सा दोस्तों आपको क्लिक करना है, जैसे अभी यहाँ पर पुर्वी चंपारन में भरती, आ चुका है, नोटिफिकेशन जारी किया गया है, तो यहाँ पर हम क्लिक करते हैं, उसके बाद दोस्तों यहाँ पर देखिए, यहाँ आपको ऑफीशियल साइड यहाँ पर इस चमपारण का यानि मोतिहारी का ओपेन होकर आ गया इस three dot पर click करना है click करने के बाद दोस्तों एक notice का यहाँ पर देखी option है इस पर click करना है फिर से आपको three dot पर click करना है recruitment पर यहानि भरती वाले option पर click करना के बाद आपके सामने कुछ पेज ओपन होकर आ जाएगा देखिया हम से गलत क्लिक हो गया है तो यहाँ पर एक बार और क्लिक कर ले रहे हैं देखिया दोस्तों यहाँ पर ओपन होकर आ गया यह नोटिफिकेशन यहाँ पर पेडियेफ का लिंक है जो कि 416 केवी का यह पेडि और नीचे में मिल जाएगा आप लोग देख सकते हैं कैसे कैसे इसमें चैन पर किरिया होगा आपको कैसे अवेदन करना है सब कुछ दिया गया है दोस्तों यहाँ पर हम उपर में कुछ पढ़ने वाले नहीं है क्योंकि यहाँ पर सिर्फ यह भी बताया गया है कि किस कारण से पले भर्ती निकाला गया था और किस कारण से रद किया गया था देख सकते हैं लिका है महादलीत दलीट यों अल्फ संख़काति पिछले वर्क के अंचल योजना के तहत सिख्छा सेवक और सिख्छा सिख्छा सेवक के लिए रिक्त पद हेतु जो चैन पर करिया आरम किया था परन तू लोक सभा निर्बाचन दोईचोविस के घोशना के कारण आदर्स अचार संगीता को देखते हुए जिला अधिकारी यह कैंसिल कर दिये थे लेकिन दोस्तों पुना आपको वर्ति सुरू हो चुका है जिसका कलेंडर नीचे जारी किया गया है तो नीचे जैसे आ आवेधन प्राप्त करने का तो दोस्तों आवेधन कैसे मिलेगा यहां पर देखियेगा दोस्तों तो आपके सामने मिल जाएगा विद्याले में जाना है और परधाना ध्यापक से संपर्क करना है वही पर आवेधन मिलेगा जो कि इसका जावा करने के तीथी 20 जुन से लेक सेकंड नमर में दूस्तो देख सकते हैं मेगा अंक के गर्ना यह दोस्तों जो चैन पर करिया है, यहां से start होगा जो कि आपके नमबर वेसिस पर यहां पर भरती होता है, लास्ट में दूस्तों आपको जुलाई के लास्ट तक इसमें जोयनिंग भी मिल जाएगा क्योंकि यहां पर जो आवेदन होता है उसमें कुछ गलत होता है आपती आता है तो उसका निर्या करने के बाद लास्ट में मेगा सुची का यहां पर परकाशन कर दिया जाता है तो दोस्तो जो भी आपका प्रखंड है वहाँ पर जाकर अपना पता कर सकते हैं पंचायत है जो अस्कूल है वहाँ पर पता कीजिए गातो सब कुछ पता चल जाएगा कि आपके पंचायत में इस परकार का जो भरती है है की नहीं क्योंकि दोस्तों यह रूधाजी लेकी हैं यानि पक़वी चमबारण वहां की कंडिडेट के लिए ओप निकाला गया है और विशेज जनकारी के लिए हमें कमेंट भी कर सकते हैं मिलते हैं नेक्स्ष वीडियो में नई जनकारी के साथ जयंद, नमस्कार